नेता sitaram yechury के बेटे के निधन पर BJP नेता के Tweet के बाद सोशल मीडिया में जमकर बवाल हो रहा है। दरअसल corona की दूसरी लहर में इतनी ये घातक है कि हर तरफ से मौत की खबरें सुनाई दे रही हैं। अस्पताल से लेकर शमशान तक लोग इंतजार करते नजर आ रहे हैं। covid 19 के चलते युवा पत्रकार आशीष येचुरी की भी मौत हो गई। वो गुरुग्राम के मेदांता अस्पताल में भर्ती थे। आशीष येचुरी जो कि पेशे से एक पत्रकार थे और सीपीआई एम के बड़े नेता sitaram yechury के बेटे थे। आशीष की मौत पर जहां लोगों ने दुख व्यक्त किया है, तो वहीं BJP के एक नेता ने एक ऐसा Tweet कर दिया जिसके बाद हंगामा हो गया है। हालांकि बाद में उसे उन्होंने डिलीट जरूर कर दिया। आशीष दो हफ्ते से corona से लड़ रहे थे। चौंतीस साल के Ashish Times of India News 18 में काम करने के बाद फिलहाल न्यूज लॉन्ड्री नाम की एक वेबसाइट में काम कर रहे थे। कुछ दिन पहले वो coronavirus से संक्रमित हुए थे। परिवार का कहना है कि आशीष की रिकवरी हो रही थी, लेकिन गुरुवार सुबह पांच बजकर तीस मिनट पर अचानक उनकी तबीयत खराब हो गई और मौत हो गई। चौंतीस साल के आशीष येचुरी का दो हफ्ते से corona का इलाज चल रहा था। आशीष की मौत की सूचना उनके पिता यानी कि sitaram yechury ने ट्विटर पर Tweet करते हुए बताई। उन्होंने लिखा, मुझे दुख के साथ बताना पड़ रहा है कि मेरे बड़े बेटे का corona की वजह से निधन हो गया। मैं उन लोगों को शुक्रिया कहता हूं जिन्होंने मुझे उसके ठीक होने की उम्मीद दी और उसका इलाज किया। इसमें doctor, nurse, frontline health workers शामिल हैं। आशीष के निधन पर pm modi ने भी Tweet करके दुख प्रकट किया है। उन्होंने लिखा है, sitaram yechury जी और उनके परिवार को उनके बेटे यानी कि आशीष के असमय निधन पर सांत्वना, ओम शांति। हालांकि इसी बीच BJP के नेता और बिहार BJP के उपाध्यक्ष मिथिलेश कुमार tiwari ने ऐसा Tweet कर दिया जिसके बाद बवाल हो गया है। tiwari ने Tweet किया, चीन के समर्थक cpm महासचिव sitaram yechury के बेटे आशीष येचुरी का चाइनीज corona से निधन, और इस Tweet पर खासा बवाल हो रहा है। लोगों ने मिथिलेश tiwari के लिए बेशर्म, असंवेदनशील जैसे शब्द का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है। उनके संस्कारों पर सवाल उठा दिए हैं। विवाद बढ़ा तो tiwari ने वो Tweet डिलीट कर दिया, फिर दूसरा Tweet किया। उन्होंने सफाई देते हुए लिखा, राजनीतिक दुर्भावना में मेरा हैंडल हैक करके एक बेहद असंवेदनशील Tweet किया गया। संज्ञान में आते ही Tweet डिलीट कर दिया गया है। मैं cpm नेता श्री sitaram yechury जी को सांत्वना और संवेदना प्रेषित करता हूं। किसी की भी मृत्यु पर शुद्ध राजनीति सदैव निंदनीय है। अब साहब ने Tweet करके सफाई तो दे दी, लेकिन गजब का आलम है कि लोगों की जान जा रही है, चाहे वो आम हो या फिर खास हो। आप भी तो बिहार में कोई जिम्मेदारी लेकर बैठे हैं। लोगों को इस संकट की घड़ी में कैसे निकालें, लेकिन ये भी नेता हैं जिनके पास इस संकट में भी चुटकी लेने की फुर्सत है क्या। बहरहाल आप इस खबर को कैसे देख रहे हैं, क्या सोच रहे हैं, कमेंट करके जरूर बताएं। इस खबर पर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। HFF अड्डा को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। नमस्कार।